मिठाई बाटने का समय आ चुका है लड़ू बाटने की कीजे तैयारी खुसकबरी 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 जी हां मित्रू बहुती बड़ी खुसकबरी निकल कर सामने आ रही है सावन के पवित्र महिने में 25 जुलाई 2023 के दिन ग्रहों के राजगुमार कहे जाने वाले भगवान बुद्ध देव गोचर कर रहे हैं रासी परिवर्तन कर रहे हैं और दोस्तो पूरे एक साल बाद भगवान बुद्ध देव सिंग रासी में प्रिवेस करेंगी अगले पूरे एक साल तक छे राशियों की किस्मत एकदम से चमकती जाएगी तो चलिए जान लेते हैं कौन-कौन सी है वो छे सबसे ज़्यादा भागी साली राशियां दूस्तो पूरी जानकारी अपने इस वीडियो में जानने वाले हैं ऐसे में वीडियो को लास्ट तक जरूर देखे आउरहां मित्रों वीडियो को लाइक जरूर करें और सावन के पवित्र महीन में वीडियो को निचे comment box में हर हर महादेव लिखते हुए वीडियो को अपने मित्रों के साथ Facebook पर जरूर शेयर कर दीजे ताकि काम की जानकारी का जो अपडेट है न वो सभी लोगों को मिल सके चलिए भगवान बुद्धिदेव के गोचर के पश्चात सबसे पहली जो भागे साली रासी बनेगी न वो आती है मीन रासी जिनके नाम का पहला अक्सर दी, दू, थै, जै, दे, दो, चा और चैसे सुरू हता है उनकी मीन रासी होती है दोस्तो 25 जुरई के दिन जिसे ही लक्षमी नरजयोग का निर्मान होगा मीन रासी वालों की किस्मत एकदम से चमक जाएगी लक्ष्मी नर्यान योग का बनना मीन रासी वाले लोगों के लिए बहुती अच्छा और सुब साबित माना जा रहा है भगवान बुद्ध देव मीन रासी के चटे भाव में गोचर कर रहे हैं और ये चटा भाव धन, संपती, पद और परभाव से जुड़ा रहता है ऐसे में जिनकी भी मीन रासी है 25 जुलाई के बाद से ही आपको व्यापार में बहुती अच्छी तरक्य मिलेगी आपको जम कर धन का लाब होगा और धन कमाने के नए नए रास्ते भी बनेगी आपको बड़ी सफलता भी मिलेगी करियर में लाब होगा और इसे के साथ लक्षमी नरायन योग से आपको परमोसन और इंक्रिमेंट भी मिलेगा अगर आप कोई भी अच्छी नोकरी के तलास कर रहे हैं तो आपकी यह तलास भी पूर्ण होगी करियर में आपको शांदार ग्रोथ मिलेगी आपकी इंकम बढ़ेगी और आर्थिक समस्य अगर कोई भी चल रही है ध्यन समंदी ये प्रोब्लम चल रही है ना तो वो दूर होगी आप बचत कर पाने में भी कामियाब बनेंगे और कोई भी आपकी बड़ी इच्छा वो भी पूर्ण होगी और लक्समी नायन योग बनने से मीन रासी वाले जो कोई भी अगर साधी सुधा है मेरिड लाइप में है तो उनके रिस्तों में सुधार आएगा जो कुवारे है उनका विवाह का योग भी बनेगा चलिए जान लेते हैं दूसरी जो भागी साली रासी बन रही है उसके बारे में उससे पहले आपको एक महत पुन बात बताना चाहूंगा कि जिन्दगे में आप कई ऐसे लोगों से मिले होंगे जो की बहुती ज़्यादा महनत करते हैं तो वहीं कुछ लोग आपको एसे भी मिले होंगे जो बहुत कम महनत करने के बावजूद भी बहुती आगे तक पहुँच जाती हैं तो वहीं जिन्दगे में आप कुछ ऐसे लोगों से भी मिले होंगे जो पूरी उम्र बर महनत करते ही रहते हैं लेकिन आखिर वो हासिल नहीं कर पाते जिनके वो हकदार होते हैं यानि की जीवन उनका गरेबी में ही निकल जाता मित्रों या ग्रहों का खेल नहीं तो उर्क्या है और इसे के समाधान के लिए हमारे गुरू जी आप तक लेकर आए हैं आपके अपने जीवन के बारे में व्यक्तिगत यानि की परसनलाइजड कुंडली जिससे आप घर बेट जादा तरह की मिलेगी कौन सा व्यापार आपके लिए सबसे अच्छा और सुब फलित रहेगा उसके बारे में कंप्लीट जानकारी हम आपको कुंडली रिपोर्ट में बताने जा रहे हैं जिसको अभी जो आप ये स्क्रीन पर नंबर देख पा रहे है ना उसके ओपर तो तेसे कुछ भी नहीं बताया जाता ऐसे में फालतु फोन करके आपना सुयम का और गुरुजी का दोनों का समय खराब मत कीजी अगर आपकी कोई भी समस्या है जिसका आप समाधान चाहते हैं जिसे कि व्यापार में आपको लगातार नुकसान हो रहे है घर में धन की कमी बनी रहती है यह आपके उपर कर्ज हो चुका है जिसको आप चुका नहीं पा रहे हैं यह आपका विवाह का योग नहीं बन रहा है बहुत जगों पर आप रिस्ता देख कर आकिर ठक चुके हैं परिसान हो चुके लेकिन कहीं पर भी कोई भी रिस्ता फाइनल नहीं हो पात अगर कुछ भी समस्य है तो स्क्रेन पर दिएगे नंबर पर वोटसप पर संपर करके आप हमारे गुरुजी से बात कर सकते हैं और मातर 251 रुपे की फीस देकर आप अपनी संपुर्ण जीवन की महा जन्म कुंडले के बारे में जान सकते हैं चलिए जान लेते हैं मित्रों बुद्ध गोचर के बाद अगली जो भागे साली रासी रहेगे न वो आती है तुला रासी जिनके नाम का पहला अक्सर रा री रू रे रो ता ती तू और ते से सुरू होता है उनकी तुला रासी होती है दूस्तो भगवान बुद्ध देव का गोचर करना तुला रासी वाले लोगों को बहुती अच्छा और जम कर धन का लाब कराएगा धन कमाने के नए नए रास्ते खुलेंगे और 25 जुलै से ही तुला रासी वालों के अच्छे दिन भी सुरू होंगी व्यापारी वर्ग के छात्रों को काफी ज्यादा लाब मिलेगा जो व्यक्ति नोकरी करते हैं जोब करते हैं दूसरों के यहाँ पर काम करते हैं उनको सेलरी में इंक्रिमेंट होने वाला है कलाउर सांसकर्तिक चीजों से जुड़े लोगों के लिए ये समय काफी अच्छा है और रचनात्मक विचारों में भी बड़ोत्री होगी जिनकी भी तुलारासी है भाग्ये पूरी तरीके से आपका साथ देगा आप अपने परिवार के साथ कहीं दूर यात्रा पर भी जा सकते ही और इसके लावाए नए नए जोब का ओफर भी आपको मिलेगा लगबग जो भी आपके अटके वे काम थे वो पूरे होंगे भाग्ये का साथ मिलने से और लक्ष्मी नरैन योग बनने से तुलारासी वाले लोगों के जिवन में अगस्त से ही धन की वर्सा होने की योग बन रहे हैं इसे के साथ धन की कमे से चुटकारा मिलेगा पुराना अगर कहीं पर भी इन्विस्मेंट कर रहा है तो उससे भी लाब मिलेगा और नए नोकरी की तिलास करने वालों के लिए तो समय गोल्डन ही बनावा है चली आगले जो भागे साली रासी रहेगी रहेगी न वो आती है कन्यारासी जिनके नां का पहला अक्सर टो, पापी, पू, शेर, न, ठा, पे और पो से सुरू होता है उनकी कन्यारासी होती है आपको बता दे मित्रू कन्यारासे वाले लोगों के लिए लक्ष्मी नरायन योग का बनना बहुती अच्छा और सूब साबित होने वाला है। जो विद्यारती है जो पृतियों की परिक्षा की तियारी कर रहे हैं। की, कू, बड़ा गय, छै, के, को और हाज से सुरू होता है उनकी मिथुन रासी होती है। आपको बदा दे मित्रू जिनकी भी मिथुन रासी है ना, भगवान बुद और सुक्र की यूती से जो लक्ष्मिन रायन योग का निर्मान हो रहा है ये मिथुन रासी वले लोगों के लिए बहुती सुब और उत्तम फलदाई सिद्ध होगा। मिथुन रासी में भगवान बुद देव तीसरे भाव में होंगी ऐसे में जिनकी भी मिथुन रासी है उनको धन का लाब होने का योग बन रहा है। मिथुन रासी है जो अपना स्वयम का व्यापार करते हैं उनको इस साल 2023 में दिन दोगोनी राचोगोनी गती के साथ तरक्य मिलेगी। भागे आपका साथ देगा और इस साल आपको व्यापार में प्रोफिट भी काफी अच्छा और शांदार रहेगा। चलिए जान लेते हैं मित्रों अगली जो भागे साली रासी बनेगे न वो आती है व्रिसब रासी जिनके नाम का पहला अक्सर E-U-A-O-V-A-V-E-W-E और वो से सुरू होता है उनकी व्रिसब रासी होती है। दूस्तो भागवान बुद्य देव का गोचर करना व्रिसब रासी वाले लोगों के लिए भी बहुती अच्छा और सुब साबित होगा। आकस्मी ग्रूप से यानि की अचानक से धन की प्राप्ती भी होगी। और ये साल आपको आर्थिक इस्तिति के लिहास से अगस्त से ही समय बहुती अच्छा और उत्तम होगा। क्योंकि बुद्य देव आपकी रासी के आठवे भाव में संचरन करेंगे और साथ ही छटे और नवम भाव के स्वामी भी होती हैं। इसलिए इस समय रिसर्च और गणीत से जुड़े लोगों को लाब होगा। इस दुरान आपको किस्मत का साथ भी मिलेगा। और वहीं बुद्य देव के सुब प्रभाव से कोई भी अच्छा इन्वेस्मेंट या कोई भी संपति खरीदने का मोका भी मिलेगा। इस आओधी में कोई भी आप नया बिजनिस सुरू कर सकते हैं जो कि आपको आने वले समय के लिए फाइदस देगा। जै श्री कृष्णा जै श्री राधे मित्रों।